एक परिवार का एक इकलौता वारिस था। नमस्कार, आप देख रहे हैं चंचल धमाल न्यूज। अभी हम रजौन प्रखंड के भदवा गांव में हैं और यहाँ पे एक परिवार का एक इकलौता वारिस था जो कि 16 से 17 साल उम्र होता होगा और वो कई दिनों से लापता है और यहाँ से हमें फ़ोन गया कि सर हमारा जो है कि लड़का लापता हो गया है, आ करके एक रिपोर्टिंग कर दीजिए। तो यहाँ पे हम आए हुए हैं और उनके माताजी हमारे सामने खड़े हैं, इनसे हम पूछेंगे। तो माताजी, उनका नाम क्या था?
गुलशन कुमार।
गुलशन कुमार नाम था।
हाँ वही अठारह उन्नीस साल हो रहा है।
उम्र कितना था? पढ़ाई लिखाई कहाँ तक किया है?
आठवां तक किया है।
आठवां तक पढ़ाई किया है।
हम्म,
और वो जो है कि लापता जो हुआ है किस दिन हुआ है?
मंगलवार को। हाँ एक बजे।
मंगलवार को हुआ है, एक बजे दिन में हुआ है।
हम्म।
और वो किस कलर का वस्त्र पहना हुआ है?
हरा कलर का।
हरा कलर का जो है कि आसमानी, मतलब हरा ग्रीन कलर का जो वो टी शर्ट पहने हुए हैं और नीचे जीन्स पहने हुए हैं, हाफ पैंट पहने हुए हैं।
नहीं हरा कलर। नहीं जीन्स हाफ़ पैंट।
उनका कलर कैसा था?
सादा काला है मतलब लड़का तो गोरा है गुलशन।
गोरा लड़का है और मोटा सा।
हाँ। हाँ मोटा सा।
वेट कितना होगा, वजन कितना होगा लड़का का?
कितना?
सैतालीस किलो। तो सैतालीस अड़तालीस किलो उसका वजन था और टी शर्ट जो है कि हरा कलर का पहना हुआ था और नीचे पैंट पहना हुआ था और वो जो एक बजे दिन में लापता हुआ है और उसका कोई पता अभी तक नहीं चल पाया है।
नहीं अभी तक नहीं पता चला।
प्रशासन को इनका जानकारी दिए?
हाँ दिया है चाचा सब मामा सब सब गया है।
हाँ, सब खोजने भी निकला हुआ है और प्रशासन को भी जानकारी मिल चुका है।
सब खोजने निकला हुआ है। हाँ।
तो इनका रिक्वेस्ट सिर्फ आप लोग से यही है कि इनका फ़ोटो हम इस वीडियो में दे देंगे और इनका पूरा बायोडाटा दे देंगे, इन इनके परिवार का हम नंबर दे देंगे। अगर कहीं आप लोग को उस युवक का पता चले या युवक दिखे तो एक बार प्लीज़ इन परिवार को आ, उनके माता जी का हेल्प करने का प्रयास करेंगे, इनको फ़ोन करके इनको बताने का प्रयास करेंगे, उस इस लड़के को खोजने का प्रयास करेंगे, क्योंकि कोई भी माता पिता किसी भी बच्चे को बहुत लाल प्यार से जो है कि पाल पोस के बड़ा करता है और बहुत आशा के साथ जो है कि उसको आ, पालन पोषण करते हैं कि आगे चल के वो हमारे बुढ़ापे का सहारा बनेंगे। लेकिन आज जो है कि इनका एक जवान लड़का जो है कि लापता हो चुका है और अभी तक कुछ पता नहीं चला है कि वो किस कारण बस लापता हुआ है। कोई कारण है जो कि भागने का?
नहीं कोई कारण नहीं उसको दिमाग खराब हो गया।
कोई कारण है? कोई भी आप लोग डांट उट किए थे?
नहीं नहीं
नहीं किए थे। और कुछ उसका मांग भी था कि हमको ये चाहिए, कुछ मांग।
नहीं कुछ नहीं माँगता।
तो यानी कि उस लड़के का नहीं तो घर से कोई दबाव था और नहीं वैसा कुछ मांग था कि माता पिता से कई लड़का होता है कि हमको ये चाहिए और नहीं पूरा होने के कारण जो है कि वो घर छोड़ के भाग जाता था, वैसा भी कुछ नहीं है। कुछ ऐसा कारण हुआ होगा जो कि वो उसके अ, अंदर वो छुपा हुआ है जो कि इनके माता जी को भी नहीं पता है और गांव वाले को भी पता नहीं है कि भागने का कारण क्या था। लेकिन वो लड़का जो है कि भाग गए हैं घर छोड़ करके, अपने माता पिता को छोड़ करके। उनका जो है कि खोजने में आप लोग हेल्प करेंगे और उनके माता जी को अ, इनके बच्चे तक पहुंचाने का अ, कष्ट करेंगे। इनका नंबर दे देंगे, अगर कहीं मिले तो एक बार कॉल करके आवाज़ बताएंगे। जय हिंद, जय भारत।